दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे सवाल के जवाब को सॉल्व करने जा रहे हैं जो सभी के माइंड में कभी ना कभी आता रहता है। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्त, आप सभी जानते हैं आरबीआई के बारे में, जिसका फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो हमारे भारत के मॉनेटरी सिस्टम और बैंक को सर्कुलेट करने का काम करता है। आप सभी जानते हैं भारत में ऐसे कई राज्य हैं जो बहुत ही गरीबी के लिस्ट में आते हैं, अर्थात वहाँ की जनता बहुत गरीब है। दोस्त, क्वेश्चन यह उठता है कि आखिर आरबीआई जो नोट को छापने का काम करती है वह इतना पैसा क्यों नहीं छाप देती है जिससे भारत की गरीबी खत्म हो जाए। तो चलिए दोस्त, इसको समझते हैं। जहां तक बात है कि आरबीआई क्यों नहीं ज़्यादा नोट छापकर सभी को अमीर बना दे। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि किसी नोट या कॉइन की वैल्यू तभी होती है जब उसको देने से हमें हमारी ज़रूरत की चीज़ या सामान मिल जाए, तो हम उस नोट या कॉइन की वैल्यू को समझते हैं। दोस्त, मैं आपको आज से चार साल पीछे लेकर के चलता हूँ, जब उस समय मनी अर्थात पैसा नहीं हुआ करता था। दोस्त, लोग कैसे अपनी आवश्यकताएं पूरे करते थे जब उस समय मनी अर्थात पैसा नहीं हुआ करता था, तो इसी चीज़ को थोड़ा सा जानते हैं। उस समय होता यह था कि मान लीजिए दो व्यक्ति हैं, पहला व्यक्ति का नाम ए है और दूसरे व्यक्ति का नाम बी है। पहले व्यक्ति के पास चावल है और दूसरे व्यक्ति के पास दाल है। यदि पहले व्यक्ति ए को दाल की ज़रूरत है जिसके पास चावल है और दूसरे व्यक्ति बी को जिसके पास दाल है उसे चावल की ज़रूरत है, तो दोनों क्या करेंगे, व्यक्ति ए क्या करेगा, जिसके पास चावल है वो उस चावल को व्यक्ति बी को दे देगा और उससे दाल ले लेगा। इसी प्रकार ठीक व्यक्ति बी क्या करेगा, व्यक्ति बी अपने पास उपस्थित दाल को जिस व्यक्ति ए के पास उपस्थित चावल को ले लेता है और अपने पास उपस्थित दाल को दे देता है। तो इस प्रकार से वस्तु का विनिमय हो जाता है, आदान प्रदान हो जाता है। दोस्त, इस सिस्टम को हम लोग बार्टर सिस्टम कहते हैं, अर्थात वस्तुओं का विनिमय। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब बार्टर सिस्टम था तो बार्टर सिस्टम में एक समस्या आ जाता था। वो समस्या ये होता था कि मान लीजिए व्यक्ति ए है और व्यक्ति ए को दाल की ज़रूरत है, तो वह व्यक्ति ए व्यक्ति बी के पास जाता है और व्यक्ति बी से बोलता है कि भाई मुझे दाल की ज़रूरत है और मेरे पास चावल है, तुम चावल ले लो और मुझे दाल दे दो। तो व्यक्ति बी बोलता है कि भाई मेरे पास ऑलरेडी चावल है, मुझे चावल नहीं चाहिए। मतलब वहाँ पर व्यक्ति बी को दाल नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर आप ये बात समझ सकते हैं दोस्त कि विनियम अर्थात विनियम तभी हो पाता था, विनियम तभी हो पाता है जब मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत हो और अगले वाले को मेरे पास जो चीज़ है वो चीज़ उसे भी ज़रूरत हो, तो विनियम हो पाता था। तो ये एक समस्या हो जाता था। दूसरा समस्या क्या होता था? दूसरा समस्या ये होता था कि उस समय तो पैसा था नहीं कि आसानी से लोग कैरी करके एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते थे। उस वक्त क्या होता था? तो उस वक्त चावल ही पैसा होता था, गेहूं पैसा हुआ करता था, गाय पैसा हुआ करता था, जो कि बड़ी-बड़ी वस्तुएं हुआ करती थी। तो इसमें यह समस्या हो पाता था कि व्यक्ति जो है एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से उस अपने पैसे को, पैसे बोल, बोला तो पैसे का मतलब, तो इसमें यह समस्या उत्पन्न हो जाता था कि वो अपने पैसे को अर्थात गेहूं को, दाल को, गाय को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से नहीं ले जा पाते थे। यहाँ पर यह भी समस्या क्रिएट हो जाता था। तो इस समस्या को दूर करने के लिए पैसे का जन्म हुआ, अर्थात जिसे अंग्रेजी में मनी कहते हैं। तो इसमें यह समस्या उत्पन्न हो जाता था कि वो अपने पैसे को अर्थात गेहूं को, दाल को, गाय को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से नहीं ले जा पाते थे। यहाँ पर यह भी समस्या क्रिएट हो जाता था। तो इस समस्या को दूर करने के लिए पैसे का जन्म हुआ, अर्थात जिसे अंग्रेजी में मनी कहते हैं। अब यदि मनी के अर्थात पैसे के क्वालिटी की बात की जाए, इसके आदान प्रदान की बात की जाए, तो आदान प्रदान इससे करना आसानी है। मतलब आप कॉइन को और नोट को आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैरी कर सकते हैं। तो इसमें जो है कैरी करने का समस्या खत्म हो जाता है। और इसमें एक और समस्या खत्म हो जाता है मापदंड का। जैसे कि आप जानते हैं कि एक नोट है और उस नोट पर दस रुपया लिखा है, इसका मतलब वो जो नोट है उस नोट की वैल्यू दस रुपया की है। यदि सौ रुपया लिखा है तो उस नोट की वैल्यू सौ रुपया है। और आप सौ रुपया किसी दुकान पे चाहते हैं लेकर के, तो वो आपको सौ रुपया का ही सामान देता है। मतलब यहाँ पर मापदंड नोट और कॉइन की कर दी गई है। तो आपको आदान प्रदान करने में कोई समस्या नहीं होता है और आसानी से आप अपने जो भी वस्तु चाहते हैं उसको ले सकते हैं। दोस्तों, हम लोगों ने अभी तक क्या समझा? हम लोगों ने ये समझा कि प्राचीन समय में लोग अपनी आवश्यकताएं कैसे पूरा करते थे और प्राचीन समय में जो समस्याएं आती थी उस समस्या को पैसा का जन्म दे करके दूर कर दिया गया। अब सवाल ये उठता है दो कि आरबीआई जिसे पूरा अधिकार है, जब चाहे जितना चाहे नोट छाप सकती है, लेकिन वह ऐसा क्यों नहीं करती है कि वो बहुत सारा नोट छाप करके सभी को अमीर बना देती है। दोस्तों, आरबीआई ऐसा क्यों नहीं करती है, चलिए इसके पीछे के कारण को जानते हैं। दोस्त, बात सन 2001 की है। जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट को लगा कि हमारे कंट्री में बहुत ज़्यादा गरीब लोग हैं, जिसे हमारा देश गरीब देशों के श्रेणी में आता है। तो उन्होंने क्या किया कि नोट छापने वाले मशीन से इतना ज़्यादा नोट छाप दिए कि नोट ही नोट हो गए। फिर उन्होंने सभी को नोट बंटवा दिए। फिर वहाँ के ले फिर वहाँ के लोग अमीर हो गए। अरे अरे अरे, अभी रुकिए, कहानी तो अब शुरू होने वाली है। फिर जिम्बाब्वे में कुछ ऐसा हुआ कि उसने नोट छापने को तो छाप दिए। जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट ने बहुत सारे पैसे छाप करके अपनी जनता को तो अमीर बना दिया, अपनी जनता को तो पैसा दे दिया, लेकिन उसके बाद जो हुआ वो बहुत ही हैरान करने वाली बात है। दोस्त, हुआ ये कि जब वहाँ पे लोग एक पेन खरीदने गए तो पेन खरीदने के लिए उनको लाखों रुपया देना होता था। दोस्तों, आप समझ रहे हैं इस बात को? दोस्तों, इस कंसेप्ट को समझने के लिए थोड़ा सा आपको मैं इस वीडियो से हट करके समझाने वाला हूँ। दोस्तों, मान लीजिए मान लीजिए कि मार्केट में पाँच पेन उपलब्ध है और एक पेन का दाम पाँच रुपया है और बीस लोग उस को खरीदना चाहते हैं। तो अब यहाँ पे बात ये आता है कि पाँच पेन है तो बीस लोग हैं, तो अब किसको मिलेगा पेन? तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आता है कि जिम्बाब्वे में तो बहुत सारे पैसे थे तो सभी खरीद सकते थे, लेकिन बात ये नहीं है। बात यहाँ पर ये है कि 20 लोगों में से पाँच लोगों को बहुत ज़रूरी था पेन का और 15 लोगों को उतना आवश्यकता नहीं था। तो यहाँ पर ये किया गया कि यहाँ पर इन्फ्लेशन, दोस्तों अब यहाँ पर इन्फ्लेशन आ गया, जिसको हिंदी में महंगाई कहते हैं। दोस्त, हुआ ये कि एक पेन का दाम पाँच रुपया था तो उस पाँच रुपया से बढ़ कर के दस रुपया हो गया। अब जो बीस लोग थे जिनको पेन की ज़रूरत थी और उन बीस लोगों में से पाँच को बहुत ज़्यादा पेन की ज़रूरत थी, तो पाँच लोग पेन खरीद पाए। मतलब ये हुआ कि पाँच लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत था, वो कम महंगा हो या ज़्यादा महंगा हो, उनको लेना ही लेना है। लेकिन पंद्रह लोग जिनको ज़्यादा आवश्यकता नहीं था वो क्या कर गए, पीछे हट गए और पाँच लोगों को वो पाँच पेन मिल गया। मतलब कि जब ज़्यादा पैसा हो जाता है तो व्यक्ति क्या करता है कि मार्केट में उतर जाता है और वस्तु जो होते हैं वो कम होते हैं तो उस वस्तु का दाम ज़्यादा बढ़ जाता है।
दोस्त।
आप इस तरीके से समझ गए कि आरबीआई या हमारी सरकार ज़्यादा नोट छाप करके हमें अमीर क्यों नहीं बनाती है। यदि अमीर बना देगी, ज़्यादा नोट छाप देगी तो इससे हमारा अर्थव्यवस्था, हमारी जीडीपी सबसे नीचे चली जाएगी और हमारे देश के नोट की वैल्यू कम हो जाएगी और यहाँ पर महंगाई हद से ज़्यादा हो जाएगी। तो ये कारण है कि हमारी सरकार हमें नोट छाप करके अमीर नहीं बनाती है। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि इसके पीछे का राज क्या है, इसके पीछे का कारण क्या है।